वेलकम एनेडू अधिक तो टोटे वी आ स्टार्टिंग विद लिडेनी चाप्टर ओफिस्ट्री दात इस रॉम एंटेंग ग्यादरिंग टो ग्रोईंग फूट लेट्स इस चार्ट तु सबसे पहले हम्स्टाट करेंगे इसका इंट्रोडक्शन छोटा सा दूर्गी तो हं सबसे पहले हैं कि पहले कि लोग थे हमारे सबकॉंटिनेन में पहले रहते तो इसमें अभी 2 million years पहले की बात बने तो जो लोग थे ही हैं क्या करते थे हाथ जो पहले की लोग थे ही यह hunter gatherers को उनको बोला चाहता था इसली बोला चाहता थे क्यों की hunting करते थे अभी क्या क्या हंट करते थे wild animals को हंट करते थे fishes birds और roots को gather करते थे roots, nuts, seeds, leaves, chalks and eggs इनको gather करते थे that's why इन्हें hunter gatherers को बोला चाहता था अब पिछले chapter में हमने पढ़ा था कि जो hunter gatherers थे ये पहले देखे हमको पिछले chapter में बताया था कि जो hunter gatherers थे ये एक चगे से दूसी चगे move करते थे लेकिन reasons उसमें हमें नहीं बताया थे तो reasons हमें first chapter में दे रखे हैं तो कुछ reasons हैं पहला reason ये था कि अगर वो एक ही जगे में रहेंगे तो फिर वो सारे available resources जो होंगे जो उनको वहापे मिल रहे हैं वो सारे खा जाएंगे और फिर रहा का सब कुछ जो होगा वो खतम हो जाएगा इसलिए उनको दूसरी जगे अपनी आगे की livelihood को जलाने के लिए दूसरी जगे जादा पड़ता था जहापे उनको फिर से वही चीज़े मिल जाती थी सेकेंड है जो एनिमल्स थे जो हाटा क्या दरस्ते हो एक जगे से दूसरी जगे इसलिए मूग करते थे क्योंकि जो उनके खुद के प्रे थे उनके जो खुद के शिकार थे वो वही दूसरी प्लेस में चले जाते थे अब क्यों जाते थे क्योंकि उनको भी तो चोटे चोटे कीडे मकौडे वगरा चाहिए होते थे वो भी तो अपने शिकार करने जाते थे तो इसलिए अपने प्रे के लिए अपने शिकार के लिए उनका पीछाप करते थे अपने प्रे करते थे उनको पॉलो करते थे तो उनको भी तो अपना ला उनका शिकार है उनके मूवमेंट्स को उन्हें घंटां गयादरर्स को फोलोग करना पड़ता था प्रे वह भी अपने प्रे के खोज में जाते थे और हंटां गयादरर्स को भी अपने अपने जो प्रे हैं उसके मूवमेंट्स को फॉलो करते थे थर्ड रीजन ये है वो सीजनल ही जाते थे क्योंकि अलग-अलग सीजन में अलग-अलग प्रांच और फ्रूट्स मिलते थे तो इसलिए भी उन्हें ए जगे से दूशी जगे जाना पड़ता था फॉर्थ रीजन ये है कि जो प्लांच और आनिमल्स और प्यूपल है इन सब को वाटर की बहुत नीड होती थी क्योंकि वाटर से ही सर्वाइब करते थे तो ये ऐसी जगाओं में भी जादा रहना प्राइब करते थे जापे वाटर खूब मिलता है जापे स्ट्रीम जापे लेक सो स्ट्रीम सो रिवर्स वाइल मैनी रिवर्स और लेक सार पैरेनियल मतलब क्या होता है तो पैरेनियल को याद करने का बहुत असान तरीका है perineal peri मतलब क्या होता है peri मतलब होता है perineal मतलब होता है annually perineal मतलब होता है annually, मतलब yearly मतलब throughout the year with water throughout the year that is known as perineal others are seasonal some people living on their banks would have had to go in search of water during the dry seasons winter and summer how do we know about these people so in people's people we know how to do it so in people's people we know archaeologists through archaeologists that archaeologists have researched and research hunter gatherers how do we know about these people now küpking करने के लिए hunting करने के लिए कामाता था अर जो animals है उनकी skin को नेकालने के लिए पिए कामाता था chopping के लिए इन सब चीजों के लिए ये कुछ ऐसे stone tools है कामाते थे अब हम मतलब जानेंगे साइट्स का तो साइट्स मतलब देखें क्या होता नहीं अभी साइट्स का मतलब नहीं बताना है क्योंकि अभी साइट्स आया नहीं तो अब मुझे बताना है चूजिंग अ प्लेस तो अब हम देखेंगे choosing a place to live in तो आप इस map को देखिए इस map में हमें ये बता रखा तो इसमें हमको ये बता रखा है कि जो कि triangle shape की sites है वहाँ पे archaeologist को सबसे जादा ऐस evidence मिले है जापे hunter gatherers रहते थी उसके अलावा भी यहाँ पे विसमें तो map में तो काफी कम sites दे रखिए लेकिन असलियत में जो river है river जो है उनकी site उनके banks में भी हट टाइगेदरर्स मिलते थी तो अब ट्राइंगल देखें ट्राइंगल में लेखा पहलो लेतिक site राइट तो कुर्णूल केव जहाँ संगी अब भी फिम बेट का चलिए एक बाद भी बेट का बता देती हूं तो भी मबेट का प्रेजन अध्य प्रदेश में है और भी मबेट का सबसे इंपॉर्टेंट जाएगे इसलिए माने चाहती है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा पेंटिंग्स पेंटिंग्स अगरा यहाँ पे सबसे ज़्यादा मिली है अब हम बात करेंगे साइट्स की तो साइट्स होता है sites वो places होती है वो जगा होती है जहापे सबसे जादा tools, spots, buildings यह सब मिलती हैं उन्हें हम sites बोलते हैं अब हम बात करेंगे finding out about fire तो finding out about fire तो हम बात करते हैं कुर्णूल केफ्स की तो कुर्णूल केफ्स सबसे important चाइची से इससे भोली गई है कुई कजो कुर्नूल केफ्ड हैं वहां पे सब वहां पे phrases of ash मिले है ash जो है वहां पे वो मिली है तो उसका मतलब है कि वहां पहले hunter gatherers थी उनको ash उनको पता चल गया था उनको मतलब उस जमाने में जो hunter gatherers है वो fire का use करने लगाए थे ठीक है अब कुछ भी हो सकता है वो क्यों use करते थे तो आज के लोग जिस्ट का मानना है कि वो इसलिए use करते थे ताकि जो wild animals से उनको भगाने के लिए and as a source of light to roast meat और जो खाना वग रहा है इसको पकाने के लिए meat को roast करने के लिए चलिए अब ये वाला जो है ये वाला बहुत बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है तो इसमें हमें बता रखा है पैलोलिथिक एज, मीसोलिथिक एज और नियोलिथिक एज तो पैलोलिथिक एज है old stone age और ये old stone age कब तक चली दो मिल्लियन साल से लेके बारह हजार बारह हजार तक बारह हजार साल तक ये पैलोलिथिक एज चली इस लोंग स्पैन आफ टाइंग कवर नाइटीन है हाँ, तो मैं पहले तो बात आ देती हूँ पैलोलिथिक एज मतलब होता है old stone age फिर मीसोलिथिक एज आता है ये क्या होता है middle stone age उसके बात आता है new लिथिक एज जो होता है new stone age अब पैलोलिथिक का मतलब क्या होता है पैलोलिथिक तो पैलो मतलब होता है old अब लिथिक मतलब होता है stone तो मतलब old stone age जिसे हम बोलते हैं पैलोलिथिक एज अब मीसोलिथिक का मतलब middle stone age मतलब Middle Stone Age Mesolithic Age और Neolithic Age Neo plus Lithic Neolithic Age meets New Stone Age और Mesolithic Middle Stone Age तो यह जो Paleolithic नाम है यह Greek word है इसका मतलब मैं आपको बता दिया है ओके, now the name points to the importance of finds of stone tools तो पैलोलिथिक period extends from 2 million years ago to about 12,000 years ago this long stretch of time is divided into the lower middle and upper Paleolithic this long span of time covers 99% of human history तो यह जो पैलोलिटिक एज है ये दो मिलियन येर्स से लेके 5000 साल तक चली थी उसके बाद इसमें ये भी पता चलता है कि 99% जो टाइम स्पैन है हुमन का तो 99% तो इससे ही हमें पता चल गए कि 99% पता चल गए कि 99% पता चल गए अब हम बात करेंगे मीसोलिटिक तो मीसोलिटिक 12,000 साल से लेके 10,000 साल तक चली जिसे हम मिडल स्टोन एज बोलते हैं चोन सूल स्टोन टूस फाउंड द्यूरिंग दिपीरिड तो इसे हम चली हंच सब्सक्राइग पूरिंग तो अगली सटोन साल की तो अग्ली स्टोन साल गए भोध इन नियू वेलिएगेश वीर वी अपोई लिए अब लिएगेश सल पहले जो climate है उनमें change जाने लगा पूरे ही वर्ल्ड में जो climate है उनमें change जाने लगा फिर क्या हुआ बहुत जगाओं में जो development है grasslands का वो होने लगा और जो weeds हैं ये भी अच्छी grow होने लगी था तो फिर जो grasslands है इनका अच्छी growth होने लगी इनका development होने लगा और जो grasslands जो animals हो grasslands में रहने की अधत है वो भी इन जगाओं में जो grasslands है उनमें आ गए और इसी से पता चला hunter आनी उसी से जो hunter gatherers है वो भी herding करने लग गए वो भी animals को पालने लग गए those who hunted these animals now followed them तो जो इन animals को hunt करता था उनके लिए ये easy हो गया इनको hunt करना learning about their food habits and their breeding season it is likely that this help people to start thinking about herding and breeding these animals themselves fishing also became important तो इनी सब चीजों से लोगों को पता चला कि हम herding कर सकते हैं और fishing कर सकते हैं farming भी कर सकते हैं अब है the beginning of farming and herding तो फिर क्या हुआ beginning of farming and herding start हुआ तो beginning of farming किससे start हुआ तो जब environment में change आया तो फिर जो wheat cranes हैं इनका भी सा अच्छे growth होने लग गया तो फिर ऐसे ही लोगों ने हमारे सब कॉंटिनेंट में farming शुरू किया लोग अच्छे variety में farming करने लग गए लोगों ने plants को उगाना भी तो लोगों ने सोचाएगी तो हम उगा भी सकते हैं इनको तो हम grow भी कर सकते हैं तो ऐसे ही लोगों ने farming करना शुरू किया और weed, grains ने सब को उगाना भी शुरू किया उसके बाद herding तो फिर herding में जब लोगों लोग आनिमल से काफी attract हो गएं और उनको पालने लगा है उनको उनकी herding करने लगा है उनको पालने लगा है और पहला अनिमल जो उनने पाला था वो था wild anchor और एक था dog and people later encourage animals that were relatively gentle to come near the camps where they lived these animals such as sheep, goat, cattle and also pig, lived in herds तो ये कुछ आनिमल्स है जो कि herds में रहने लगा है और जो लोग थे वो भी इन आनिमल्स से इतना attract हो गएं तो इनको हमेशा बचाते थे इनको पालने लगा है तो इनको wild आनिमल्स से बचाते थे इनको protect करते थे और उनको काम में भी ले दे थे अब आता है domestication तो domestication क्या होता है so they came is the name given to the process in which people grow plants and look after animals very often plants and animals that are tended by people become different from wild plants and animals this is because people select plants and animals for domestication for example they selected those plants हाथ तो डोमेस्टिकेशन में जो people है वो animals को look after करने लगए उनको देखने लगए मतलब उनको खयाल लखने लगए और जो plants है उनको भी grow करने लगए तो डोमेस्टिकेशन का मतलब बैसकली ये है कि लोग उनही plants और animals को चुनते थे जो के काम के होते थे मतलब उन आनिमल्स को जो की वाइल्ड ना हो उनके दाज़ जादा शार्प ना हो वो खतरनाक ना हो और जो की उनके सीइंग हो वो कम हो खतरनाक ना हो ऐसे आनिमल्स को पाने लगए जो काम आ सकते उन अनिमल्स को प्लांट्स में वो जिसे जहरी लेना हो, कड़वेना हो, ऐसे ऐसे प्लांट्स को वो ग्रो करने लगा है तो इससे हम बोलते हैं डॉमेस्टिकेशन Now, domestication was a gradual process that took place in many parts of the world It began about 12,000 years ago Virtually all the plant and animal produce that we use as food today is a result of domestication तो अब ये domestication जो है, वो जो पहरे domestication हुआ था, जो लोगों ने करा था Domestication शुड़ू, उसी के वज़े से आज हम farming, herding करते हैं और sheep, goats न सबको पाते हैं Now, a new way of life, चलो If you plant a seed, you will notice that it takes some time to grow This may be for several days, weeks, months and in some cases, years When people began growing plants, it means that they had to stay in the same place for a long time Looking after the plants, watering, weeding Okay, weeding क्या होता है, weeding मतलब होता है, unwanted plants को निकाला Driving away animals and birds Till the grain ripened And then the grain had to be used carefully As grain had to be stored for both food and seed, people had to think of ways of storing it अब लोगों ने क्या सोचा की जैसा की आप जानते हैं लोगों को वीडिंग करना था, watering करनी थी पिर वीडिंग करना था, फिर जो राइपेंड ग्रेंस उनको निकालना था तो इनको वो store कैसे करें तो उसके लिए वो क्या चीज यूस करने लग गए वो यूस करने लग गए baskets को as grain had to be stored for both तो grain इतनी काम आती थी तो उसको store करना पड़ता था तो फिर उसको वो कैसे करने लग गए store वो उसको basket में तो फिर वो नहीं पॉटनिंग start करी तो फिर वो क्या बनाने लग गए pots बनाने लग गए baskets बनाने लग गए इन सब चीजों को भी बनाने लग गए ताकि वो grains को store कर सके तो grains कितनी important और तो फिर pottering भी कितनी important थी जो कि अभी भी हम use करते हैं अब है storing animals अचा यह नहीं आ रहा है आपके यह आपकी book में नहीं है finding out about the first farmers and herders यह भी नहीं आ रहा towards a settled life okay यह तो आपके हैं ही नहीं आपके आरहे towards a settled life so इसमें क्या है archaeologists have found traces of herds or houses at some at some time at some sites for instance in in Burza in present day Kashmir people built pit houses which were dug into the ground with steps leading into them these may have provided shelter in cold weather archaeologists have also found cooking herds both inside and outside the herds which suggests that depending on the weather people could cook food either indoors or outdoors so so now we are talking about burza home which is present day Kashmir in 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 out in i और उसका भी निर्मान हो गया था उस समय तो हम्हती को बार भी चलाते थे अंदर भी चलाते थे हट के ठंड में और ये भी पता चल गया था कि उससे खाना जो है वो भी कुक करते थे, इधर इंडोर और आउट्टोर, अभे ब्रॉ और पिठा हूँ, stone tools have been found from many sides as well, many of these are different from the earlier paleolithic tools and that is why they are called neolithic, these include stools that were polished to give a fine cutting edge and mortars and pestles, mortars and pestles with a silver top used for grinding grain and other plant produce, mortars and pestles are used for grinding grain even today, several thousand years later, at the same time, tools of the paleolithic types continue to be made and used and remember, some tools were made of gold, many kinds of olden pots have also been found, these were sometimes decorated and were used for storing things, people began using pots for cooking food, तो अब क्या है अब क्या है अब क्या हुआ कि जो मोट कि जो यह हमने अभी sites देखी यह न्यू लिथिक sites हम इनको बोलते हैं, आज देखी तो चौन टूल्स हैं यह बहुत ऐसी sites में मिले हैं और जो sites लेकी नियू लितिक हो गई है और ऐसा नहीं है कि जो चीज़े ब ona телеф Vou इसे चीजह निए कॉर उसके निए कुछ को सब्सक्राइबेद में होती लेकिन पातफूंत को एंको ऑर जादा अच्छा निए लगगा हूं तो इन लोगों ने क्या श båद लोगों के लुए स्वेड़ इंसे परोटार्थ और इस चीज को अभी भी यूज करते हैं ग्रेंज को या फिर किसी भी हाट चीज को गाइंड करने के लिए ठीक है और कुछ चीज़ें बोन से भी बनाई जाती थी पैलियोलिटिक एज में अब हम बात करते हैं और थे मैन खेंड बनाएफ और थे अर्दन पॉर्ट्स मेनि ऐता उर्दन पॉर्ट्स थे वर हो आजु पांड बनाऑ कर शीज लोड़ें फोर सुर्पाह लिगा जुपले पॉर्ट्स पोर्ट पर कुंग पूर्ट्ट, सेचिज कर देश्या को लिख है जो पौर्ट्ज में गोड़ा पेहले आप देखा था त्यवाट प्रकूरींग गोड़ा थे धिर लेकिन प्र वाद्ज में तो है लिटेशन पौर केंद और लेकिराशन रख्ट और शाएम क्या परिए से था सब चीज उस Meat पर baş नारे किर्टों को बने हो बिने में लगने के लियुक्तूर कल देवलॉप्मेंडा Turkishош सामा पैमारे लेकित कि मुँम्हें दलॉप्मेंट के ைसे जगव हो दोड़ ऑफ हो दो हैंघ मीदे थो तो सब्सक्राइब फाल करनको North क्रीड को है आपको यह समझ में आ गया होगा वेरी इजी चैप्टर और हमने एक ही वीडियो में से कंप्लीट कर लिया है मुझे यकिन है कि आपको इस चैप्टर में मज़ा आया होगा और इस पूरे 30 मिनिट्स में हमने जो भी पढ़ा फ्रम हांटिंग यादरिंग टू गोइंग पू क्या है क्योंकि बहुत सिंपल सा चैप्टर है यह पढ़ना दो 40-42 मिनिट्स लग जाते हैं बड़े चैप्टर में और आपको मज़ा आया होगा इस चैप्टर को पढ़के तो हमने पढ़ा फ्रम हंटिंग यादरिंग तू गोर अगले वीडियो में हम इसके क्वेशन आंस कि अरुन सा करें क्वेशन यह नहिंए भी बड़े झाया हमने को जासे वीडियों में हम है तो कि बड़ें आंस तो का क्या चैप्टर लेग्यों में हम आपके बड़ें पिसक्तिंग प्रेष सब्सक्ष्टर थासा जा और शुल्स तिंगरें अजधर रज़ग के प्श, इस